तो ये रहा दोस्तों मेरे पास Nokia G20 latest smartphone. आपको इसी स्मार्टफोन के टॉप 10 प्लस, जी हाँ 10 से ज़्यादा आपको इंटरेस्टिंग कमाल धमाल की फीचर्स आपको बताऊंगा। तो आप देखना दोस्तों इस वीडियो को एंड तक, बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से अपने स्मार्टफोन को यूज़ करने के लिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर देना और आप चैनल पर नए हैं तो ये इंडियन फ्लैग के लिए एक सब्सक्राइब तो बनता है इस चैनल को। सबसे पहले फीचर की बात करने के लिए दोस्तों, अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है इस फोन में तो वॉल्यूम माइनस बटन और पावर बटन पर आपको एक साथ इस तरह से दो सेकंड के लिए या एक सेकंड के लिए प्रेस करना होता है तो स्क्रीनशॉट लग जाता है। इसके अलावा एक और तरीका है स्क्रीनशॉट लेने का, यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन को हमको ओपन करना है, उसके बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस मेनू में आएंगे, इस तरह से इस मेनू में आएंगे, यहाँ पर आपको स्क्रीनशॉट लिखा हुआ दिखता होगा, यहाँ पर इस पर क्लिक करके यहाँ से भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। दो तरीके हैं ये स्क्रीनशॉट लेने के। दूसरे फीचर की बात करने के लिए दोस्तों, अगर आपको दो दो एप्लीकेशन एक ही फोन में और एक ही वक्त में और साथ में एक ही स्क्रीन में यूज करना है तो एक एप्लीकेशन आपको ओपन करके यहाँ पर इस तरह से मेनू में आना है और यहाँ पर वो एप्लीकेशन का जो आइकन है ना, इसके ऊपर लॉन्ग टैप करना है दो सेकंड के लिए। यहाँ पर आपको दिखता होगा स्प्लिट स्क्रीन, आपको इस पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर नीचे एक और स्क्रीन निकल कर आएगा, यहाँ पर दूसरा कोई भी एप्लीकेशन आप ओपन कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ऊपर यूट्यूब है, नीचे जीमेल है। तीसरे फीचर की बात करने के लिए आपको इस फोन पर क्लिक करना है और यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, सेटिंग्स पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दिखता होगा कॉलिंग अकाउंट्स, आपको इस सेटिंग में आना है। यहाँ पर आपको दिखता होगा vibrating for outgoing call accepted, ये क्या है आपको मैं बता देता हूँ। अब मान लो इसको ऑन करेंगे तो आप किसी को कॉल कर रहे हैं तो जैसे वो कॉल रिसीव कर लेता है तो आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट हो जाता है। और उसके ठीक नीचे यहाँ पर है कॉल एंड वाइब्रेशन, ये ऑफ होता है, इसको ऑन कर सकते हैं। अब मान लो दोस्तों आप कॉल पर बात कर रहे हैं तो जैसे कॉल कट हो जाता है तो भी आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट हो जाता है। और उसके ठीक नीचे अलर्ट्स ऑन कॉल, ये ऑफ होता है, इसको ऑन कर सकते हैं। अब मान लो कि आप कॉल आपको आया है, आपने नहीं देखा तो आपको अलर्ट करके बता देगा बार बार आपको कॉल आया है बोलकर। उसके ठीक नीचे एक और कमाल का फीचर है increase volume when in pocket, मतलब आप जेब में रखते हैं फोन को तो आपको कॉल आता है तो रिंगटोन वॉल्यूम है ना थोड़ा ज्यादा आएगा, तो अच्छी बात है ना। चौथे फीचर की बात करते हैं, उसके लिए यहाँ पर आते हैं सेटिंग्स में और आपको यहाँ पर दिखता होगा दोस्तों बैटरी, आपको इस सेटिंग में आना है। यहाँ पर बैटरी परसेंटेज सेटिंग ऑफ रहती है, यहाँ से आप बैटरी परसेंटेज सेटिंग को ऑन कर सकते हैं। पांचवी फीचर की बात करते हैं, उसके लिए सेटिंग में आते हैं। यहाँ पर आपको दिखता होगा डिस्प्ले, आपको इस सेटिंग में आना है। यहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पर दिखता होगा डार्क थीम, यहाँ से इसको ऑन करके मतलब डार्क मोड ऑन कर सकते हैं। आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ता है स्क्रीन का और बैटरी भी कम कंज्यूम होती है, इसलिए इसको जरूर ऑन करके इसको जरूर यूज करना। मैं थोड़ी देर के लिए ऑफ करता हूँ वीडियो रिकॉर्डिंग करने के लिए। और उसके ठीक नीचे एक और फीचर इसी के रिगार्डिंग है, व्हाइट बैलेंस, आप देख सकते हैं।
यहाँ से आप स्क्रीन कलर टेम्परेचर चेंज कर सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे रख लेना। और इसी के रिगार्डिंग एक और फीचर है, बैक आने के बाद आपको यहाँ पर दिखता होगा लाइट नाइट, मतलब नाइट लाइट, और यहाँ से इसको ऑन करेंगे तो डिस्प्ले का कलर कुछ इस तरह से हो जाएगा। इसकी भी कैपेसिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप ब्राउजिंग करते वक्त इसको ऑन करना दोस्तों, आपकी आंख सेफ रहेंगे, आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ेगा स्क्रीन का। छठी फीचर की बात करते हैं, उसके लिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, जाएंगे सेटिंग्स में और आपको यहाँ पर आना है उसी डिस्प्ले सेटिंग में। डिस्प्ले सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर एडवांस आपको दिखता होगा, आपको इस पर क्लिक करके आना है और नीचे यहाँ पर आपको दिखता होगा फॉन्ट साइज, मतलब आपकी आंख कमजोर है, आपको ठीक से नहीं दिखता है तो यहाँ से आप अपने फॉन्ट्स को बड़े कर सकते हैं, छोटे करना चाहिए तो यहाँ पर इस तरह से आप छोटे भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कितने छोटे हो गए। और यहाँ पर मैं कर लेता हूँ थोड़ा यहाँ पर लार्ज कर लेता हूँ। और एक स्टेप बैक आने के बाद इसी के रिगार्डिंग एक और फीचर है यहाँ पर डिस्प्ले साइज, मतलब जो आइकन्स है ना, ये जो आइकन्स इसको आप बड़े करना चाहिए बड़े कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर उसको ज़्यादा कर लिया, बड़े कर दिया, आप देख सकते हैं। छोटे करना चाहिए छोटे, तो जैसा आपको अच्छा लगे, जो आपको अच्छा लगे यहाँ से आप कर सकते हैं। सातवें फीचर की बात करने के लिए आपको आना है सेटिंग्स में, यहाँ पर सिक्योरिटी पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दिखता होगा स्क्रीन लॉक, यहाँ पर आपको पैटर्न, पिन, पासवर्ड कुछ भी आपको सेट करके रखना है तो यहाँ से आप रख सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं पैटर्न कर लेता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं पैटर्न में यहाँ पर इस तरह से आपको दो बार अप्लाई करना है, कंफर्म करना है, उसके बाद आपको डन पर क्लिक कर देना। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी पैटर्न लॉक अभी सेट हो चुका है। और इसके अलावा यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट आपको इसमें आना है, यहाँ पर पैटर्न आपको सेट करके रखना है और नेक्स्ट करना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको ये जो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट है ना, इस तरह से आपको नीचे ऊपर करना है इसको, जब तक फुल नहीं होता इस तरह से आपको नीचे ऊपर करते रहना है। तो यहाँ पर मैं कर लेता हूँ। आप डिफरेंट डिफरेंट उंगलियां लगा लेना, मैं आपको बस दिखाने के लिए ये कर ले रहा हूँ। आप जो उंगली ज़्यादा यूज़ करते हैं वो उंगली आप इसमें यहाँ पर रखना, सेट करना ज़रूर। तो चलिए यहाँ पर ये फुल हो गया, तो ये भर गया, तो डन पर क्लिक कर देना है। तो अभी अनलॉक करने के लिए यहाँ पर बस टच करना है इस तरह से, तो अनलॉक हो जाएगा। अगर आपको फेस लॉक रखना है तो फेस अनलॉक यहाँ पर है, और इसी तरह वो पैटर्न अनलॉक करके यहाँ पर स्टार्ट पर हम क्लिक करेंगे तो फेस स्कैन करना पड़ेगा। फेस को स्कैन करेंगे तो ये फेस स्कैन हो रहा है। ये जब तक फुल नहीं होता इस तरह से आपको फेस स्कैन करना है दोस्तों। सामने यहाँ पर कैमरा है और माइक भी है बड़ा सा, इसलिए यहाँ पर अच्छे से मेरा फेस स्कैन नहीं हो रहा है, तो यहाँ से मैं सामने से इसको स्कैन कर लेता हूँ। ये स्कैन हो गया और ये रहा दोस्तों, यहाँ पर सामने से मैंने इसको स्कैन कर लिया। उसके बाद यहाँ पर डन पर आपको क्लिक कर देना है। आठवें फीचर की बात करने के लिए आते हैं सेटिंग्स में और नीचे आना है। यहाँ पर आपको दिखता होगा एक्सेसिबिलिटी, आपको इस सेटिंग में आना है। यहाँ पर दोस्तों रिमोट एनिमेशन, ये क्या है आपको मैं बताता हूँ। अब मान लो कि आप बैक आते हैं, ओपन करते हैं, थोड़ा स्लो ओपन आ रहा है, थोड़ा स्लो क्लोज आ रहा है। यहाँ से इसको ऑन करेंगे तो आपका स्मार्टफोन कितना स्पीड हो जाएगा आप यहाँ पर देख सकते हैं। और उसी के ठीक नीचे एक और फीचर है, पावर बटन एंड स्क्रॉल, ये ऑफ होता है, इसको ऑन कर सकते हैं। अब मान लो कि आप कॉल पर बात कर रहे हैं, कॉल काटना है तो पावर बटन पर क्लिक कर देना है, कॉल कट हो जाएगा। नाइन फीचर की बात करते हैं अभी, उसके लिए यहाँ पर हम आते हैं सेटिंग्स में। यहाँ पर आपको दिखता होगा सिस्टम, नीचे आना है, सिस्टम पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखता होगा जेस्टर्स, आपको इस सेटिंग में आना है। यहाँ पर कमाल की बहुत ही ज्यादा फीचर्स आपको मिलते हैं। यहाँ पर जंप टू कैमरा है, यह ऑफ है तो यहाँ से इसको ऑन कर सकते हैं। अब मान लो कि आपको कैमरा ऐप ओपन करना है तो पावर बटन पर आपको डबल क्लिक करना है, कैमरा ऐप ओपन हो जाएगा। और उसी के ठीक नीचे यहाँ पर दिखता होगा आपको सिस्टम नेविगेशन, यहाँ पर आप बटन यूज करना चाहिए तो बटन यूज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये back button, home button, menu button है। आप बटन्स को हाइड करके यूज करना चाहते हैं तो जेस्टर नेविगेशन कर लेना, ये back button, home button, menu button hide हो जाएंगे। आपको बैक आना तो यहाँ से आना पड़ेगा, यहाँ से आ सकते हैं, यहाँ से ये होम बटन है और ये इस तरह से रिसेंट टैक्स भी रिमूव कर सकते हैं। और चलिए उसके अलावा यहाँ पर बात करते हैं दसवें फीचर की, तो आते हैं उसी सिस्टम सेटिंग में। यहाँ पर आपको उसी जेस्टर सेटिंग में आना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं turn over to reject call, मतलब ये ऑफ है तो इसको ऑन कर सकते हैं। ऑन करेंगे तो अब मान लो कि आपको कॉल आता है तो फ्लिप करेंगे फोन को तो कॉल रिजेक्ट हो जाएगा। और उसके ठीक नीचे और यहाँ पर आपको दिखता होगा म्यूट ऑन पिकअप, ये ऑफ है तो यहाँ से इसको ऑन कर सकते हैं। अब मान लो कि आपको कॉल आ रहा है तो जैसे फोन को उठाकर आप हाथ में लेते हैं ऑटोमेटिक ना वो रिंगटोन म्यूट हो जाएगा, लेकिन कॉल तो आता ही रहेगा। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर दिखता होगा लिफ्ट टू चेक फोन, ये ऑफ है तो यहाँ से इसको ऑन कर सकते हैं। अब मान लो आप फोन को कहीं पे रखें, जेब में रखें, टेबल पर कहीं पे रखें, तो जैसे फोन को उठाकर आप हाथ में लेते हैं ऑटोमेटिक डिस्प्ले ऑन हो जाएगा। आपको लॉक बटन पर क्लिक करके ऑन करने की जरूरत नहीं। और ये है दोस्तों इसी Nokia g20 smartphone के कुछ 10 से ज़्यादा आपको tips and tricks, hidden features आपको मैंने बता दिया। कौन सा आपको अच्छा लगा नीचे कमेंट्स में बता देना, और ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कर देना, और आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना दोस्तों जरूर। अगर आप इंडियन हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर बनता है। और आपको इसी तरह के इसी स्मार्टफोन के top 60 plus tips and tricks, hidden features देखना है तो वो वीडियो देखना है तो यहाँ पर क्लिक कीजिए, वो वीडियो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा।